Hello everyone welcome welcome back to another video और आज इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ rising of the shield hero का एपिसोड नंबर 15 तो वीडियो के शुरू में ही हमें जो रफ्ताले का गांव होता है वो गांव दिखाया जाता है, जहाँ पे कुछ डमी ह्यूमन जो छोटे डमी ह्यूमंस मतलब बच्चे, वो लोग फुटबॉल खेल रहे थे और वही एक कॉर्नर पर रफ्तालिया और उसका एक दोस्त मिलकर कुछ बातें कर रहे थे। तभी उसका रफ्तालिया का जो दोस्त थी वो रफ्तालिया से पूछती है कि क्या तुम्हारा कोई लव्ड वंस है? और ये सुनने के बाद रफ्तालिया कहते हैं कि हाँ वो क्या होता है? फिर उसका दोस्त कहता है कि कोई ऐसा आदमी, कोई ऐसा स्पेशल आदमी जिसे तुम प्यार करते हो। तो फिर रफ्तालिया कहता है कि आ, वैसा तो कोई खास नहीं है लेकिन हाँ हमारे पापा है। <laughs> और ये सुनने के बाद उसका जो दोस्त है वो कहता है कि नहीं ऐसा नहीं। और उसके बाद रफ्तालिया पूछता है कि तो रिफाना तुम्हारा ऐसा कोई है? तो रिफाना बहुत ही खुश होकर कहता है कि नहीं अभी तक तो ऐसा कोई है नहीं, लेकिन मुझे वो लेजेंडरी हीरोज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और उसके बाद जो रफ्तालिया वो कहते हैं कि वो शील्ड हीरो। और उसके बाद रिफाना कहता है कि हाँ मैं तो उनके साथ शादी करना चाहती हूँ। और ये सब चल ही रहा था कि अचानक से जो आसमान था वो फिर से लाल हो जाता है और वेव शुरू हो जाता है। और ये सब देखने के बाद ही फिर से जो सीन होता है वो प्रेजेंट में आता है और हमें दिखा जाता है कि जो रफ्तालिया थी वो उस मोटे जो लैंडलॉर्ड था उसके एकदम गले के पास वो तलवार रखता है। और ये सब देख के जो मोटा लॉर्ड होता है वो एकदम उसके रफ्तालिया के सामने अपना लाइफ के लिए एकदम बेग करने लगता है कि प्लीज़ प्लीज़ मेरे को मत मारो। और ये सब सुनने के बाद जो रफ्तालिया थी वो कहते है कि तुमने इतने सारे डमी ह्यूमंस को मारे थे और उसके बाद भी तुम ये एक्सपेक्ट करते हो कि मैं तुम्हें छोड़ दूँ। और ये सब सुनने के बाद ही वो जो लैंडलॉर्ड था वो एकदम घबरा जाता है और कहता है कि नहीं ये नहीं हो सकता, क्या तुम उन्हीं डमी ह्यूमंस में से एक हो जिनको मैंने स्लेव बनाया था, क्योंकि ये हो ही नहीं सकता। और तभी जो रफ्तालिया थी ये सब सुनने के बाद रफ्तालिया काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रही थी। और तभी वो जो मोटा लैंडलॉर्ड होता है वो कहता है कि देखो तुम, मैं अगर तुम लोग को वहाँ से नहीं लाता तो वेव की वजह से तुम लोग पूरा मारे जाते। लेकिन ये सब सुनने के बाद रफ्तालिया कहता है कि तुम बिल्कुल भी चुप रहो, तुम तुम भूल कैसे सकते हो कि तुमने कितना ज़्यादा क्रूअलिटी हमारे साथ किया था, लेकिन तुम भूल सकते हो लेकिन मैं कभी नहीं भूल सकता। और वो एकदम तलवार निकाल के उसे मारने जाता था, लेकिन तभी जो मोटा होता है वो एकदम पीछे जाकर बोलता है कि मैं मुझसे मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे प्लीज़ माफ़ कर दो। और तभी रफ्तालिया कहता है कि इस मोटे गधे को तो मैं मार के ही रहूँगा, लेकिन वो मारने जाता है और वो जो मोटा होता है वो कंटिन्यूसली बैक किया ही जाता है। लेकिन तभी पीछे से नाफलू कहता है कि रफ्तालिया उसको अगर तुमने मार दिया तो तुम अपने गोल के क्लोज नहीं आओगे, और वैसे भी तुम सिर्फ अपने तलवार के साथ स्ट्रांग नहीं बने हो बल्कि तुम अपने माइंड के साथ भी स्ट्रांग बने हो, तो इसको मारने से अभी तुम्हारे पास कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। और गाइस अभी मेरे घर के इधर बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है, तो अगर तुम्हें थोड़ा सा भी शोर या फिर कोई अलग तरीके का नॉइज़ आए तो प्लीज़ माफ़ कर देना। और हाँ वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो ये सुनने के बाद ही जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि तुम एक बहुत ही ज़्यादा गंदे इंसान हो, तुम्हें पता भी नहीं होगा कि तुमने कितने डमी ह्यूमंस का लाइफ ख़त्म कर दिया है, कितने डमी ह्यूमंस को तुमने मार दिया है, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं कर सकता, लेकिन अभी अगर मैं तुम्हें मार दूँ तो मेरे और तुम्हारे बीच में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा, और इसीलिए मैं अभी तुमको नहीं मारूंगा और तुम अपने लाइफ के साथ जी सकते हो, लेकिन तुमने जितना भी पाप किया है सबका तुम्हें भुगताना पड़ेगा ही। और ये सब सुनने के बाद ही जो मोटा लॉर्ड था वो एकदम से अपना तलवार निकालता है और रफ्ताली को अटैक करने लगता है। और जैसे वो अटैक करता है तो रफ्ताली भी अपना तलवार निकाल के डिफेंस करता है, लेकिन तभी वो लैंडलॉर्ड अपना हाथ रफ्ताली का हाथ पकड़ लेता है और रफ्ताली का तलवार अपना हाथ से छूट जाता है। लेकिन तभी रफ्तालिया अपना वो जो इनविजिबल स्वॉर्ड था जिससे कि वो पूरा सोल को अटैक कर सकता है, वो निकाल के एकदम से उसके अंदर डाल देता है, जिसकी वजह से वो जो मोटा था उसको वैसा तो कोई चोट नहीं आया, लेकिन उसके पूरा सोल एकदम से डैमेज हो जाता है और वो मोटा एकदम लात मारता है और रफ्तालिया एकदम से पीछे जाकर गिरता है। लेकिन तभी वो जो मोटा था जिसकी वजह से कि उसका पूरा सोल डैमेज हो गया था, वो एकदम पीछे से जाता है और वो एकदम से पूरा कांच टूट के एकदम नीचे गिर जाता है। और जैसे ही नीचे गिरता है वो सब सोल्जर वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि देखो देखो शायद शायद लॉर्ड अभी मर मर चुके हैं। लेकिन तभी नाफलूमी आता है और रफ्तालिया के सर में हाथ रख के कहता है कि रफ्तालिया क्या तुम ठीक हो? और तुमने जो भी किया वो एकदम परफेक्ट किया। और नाफलूमी ऐसा बोल ही रहा था कि तभी पीछे से वो जो डमी ह्यूमंस का लॉर्ड था वो भी आ जाता है और वो नाफलूमी कहता है कि thank you, तुमने मेरा जान बचा लिया। और ये देखने के बाद ही जो मेल्टी थी वो भी उसके पास चला जाता है और कहता है कि क्या तो क्या तुम्हें हर्ट हुआ है? लेकिन वो कहता है कि नहीं नहीं मैं ठीक हूँ। और फिर मेल्टी अपना मैजिक से उसको पूरी तरीके से हील कर देता है। और तभी वो बंदा कहता है कि चलो ये जो मौका है हमारे पास, इस मौका को हम यूटिलाइज करते हैं और हम यहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन तभी नाफुमी कहता है कि हाँ हम यहाँ से निकलेंगे तो ठीक ही, लेकिन उसके पहले हमारा एक काम है। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि सब कोई बंदा उसी सीढ़ी के सामने आ जाता है जहाँ से वो टनल जाता है। और वहीं पर आने के बाद ना, जो रफ्तालिया थी वो एक्सप्लेन करता है कि आइडल जो कि वही मोटा वाला लॉर्ड था वो हर एक डमी ह्यूमंस को यहाँ पर ला के एकदम से उसको पनिश करता था। और उसे कहता है कि ये हमें बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता था। और ये सब वही लॉर्ड पूछता है कि लेकिन तुम्हें ये सब कैसे पता? तभी रफ्तालिया कहता है कि क्योंकि उनमें से मैं भी एक थी। और ये सुनने के बाद वो लॉर्ड इवन मेल्टी दोनों काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और सैड हो जाते हैं। और तभी जो रफ्तालिया थी वो सीढ़ी से नीचे उतरने लगती है। और जैसे ही वो नीचे उतरने लगती है वो अपना फिर से पास्ट का बातें याद करने लगती है। जब उसका पापा ने और पापा और मम्मी ने उसे कहा था कि कोई भी टाइम आए तुम हमेशा हंसती रहनी, हँसते रहना और जो भी तुम्हारे लोग पास में रहेंगे उनको भी तुम लोग एकदम खुश रखना और उनको हमेशा सेव करना। लेकिन जैसे कि होता है कि वेव की वजह से उसका पेरेंट्स मर जाता है और लेकिन रफ्तालिया जो थी तब बच्ची थी, लेकिन फिर भी अपने मॉम और डैड के एकदम ग्रेव के पास जाके क्या प्रॉमिस करता है कि मैं हमेशा अच्छा ही काम करूँगा और तुम मुझे प्लीज़ ओवर से गाइड करना। और तभी इन सीन दिखाया जाता है कि रफ्तालिया सब बाकी जितने भी बचे हुए गाँव वाले थे उन सबको कलेक्ट करता है और उनसे कहता है कि देखो हम जितने भी लोग बचे हैं हम ऐसे रहेंगे तो कोई कोई फ़ायदा नहीं है, हम लोग अभी भी बचे हैं और हमें इस जो पूरे विलेज इसको फिर से रिबिल्ड करना होगा ताकि ये विलेज फिर से अ, अ, मतलब रहने लायक बन जाए। और ये सुनने के बाद जो रफ्तालिया का दोस्त है वो भी एकदम बोलता है कि हाँ हाँ हमें ऐसा ही करना होगा। और फिर जो नॉर्मल गाँव वाले होते हैं वो भी कहते हैं कि हाँ हमें ऐसा ही करना होगा। और उसके बाद हमें फिर से प्रेजेंट सीन, सीन प्रेजेंट में आता है और हमें दिखाया जाता है कि रफ्तालिया फिर से नीचे उतर रही थी और फिर से सीन पास्ट में जाता है और दिखाया जाता है कि रफ्तालिया अपने हर एक दोस्तों के साथ वो फ्लैग ठीक करा था। और तभी उसका जो एक दोस्त था वो कहता है कि रफ्तालिया क्या तुम्हारा पेरेंट्स मर चुका है इस वेव में, क्या तुम सैड नहीं हो? और ये सुनने के बाद रफ्तालिया कहता है कि हाँ मैं सैड तो हूँ, लेकिन मैं रोऊँगी नहीं। और क्योंकि डैड ने मुझे कहा था कि कितना भी हार्ड टाइम आ जाए तुम्हें हमेशा स्माइल करते रहना होगा। और ये सुनने के बाद ही जो रफ्तालिया के दोस्त थी रिफाना, वो कहती है कि तुम इतना ज़्यादा हार्ड ट्राई कर रहे हो तो हमें भी अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। और ये सुनने के बाद वो लोग भी एकदम अग्री हो जाते हैं। और ये सब हो ही जाता है कि तभी वो लोग देखते हैं कि एकदम से घोड़े से बहुत सारे सैनिक इस तरफ आ रहे थे। और ये देखने के बाद ही गाँव वाले काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहे थे, क्योंकि वो समझ रहे थे कि ये एक हेल्प होने वाला है। लेकिन नहीं, वो जो जितने भी सैनिक आ रहे थे उनका तो कोई और ही मोटिव था। वो लोग पूरे गाँव को एकदम तहस नहस कर देते, सबको मारते और फाइनली उन सबको एक केज में बंद करके उसी मोटे जो मोटे का जो राजप्रसाद था वहाँ पे लेके चला जाता है। और वहाँ पे ले जाके सबको एक जो नीचे वाला जो एरिया था वहाँ पे जाके बंद कर देता है। और फिर से सीन प्रेजेंट में आता है और हमें दिखाया जाता है कि रफ्तालिया उसी प्रिजन के अंदर घुसता है। और जैसे वो प्रिजन के अंदर घुसता है मल्टी को काफ़ी ज़्यादा एक मतलब स्मेल महसूस होता है। और उसके बाद वो लोग आगे चलने लगते हैं। और जो नाफलूमी था वो नाफलूमी इधर उधर देखने के बाद ही मन ही मन कहता है कि मैं मैं सोच भी नहीं सकता कि इनको कितनी बुरी तरीके से यहाँ पर रखा गया हुआ था। ये सोचने से ही मेरा एकदम दिमाग ख़राब हो रहा है। कि तभी जो रफ्तालिया थी वो एक एक प्रिजन के सामने जाके खड़ा हो जाती है और वहाँ पे जाने के बाद ही वो देखती है कि कैसे वो सब हैंड कफ्स वगैरह झूल रहे थे और वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाती है। और फिर से सीन बैक फ्लैश में चला जाता है और हमें दिखाया जाता है कि वो जो आइडल होता है वो मोटा, वो एकदम रफ्तालिया को दोनों हाथ ऊपर बाँध देता है और उसको कितनी बुरी तरीके से चाबुक से मारता है। वो इतना ज़्यादा मारता है और कहता है कि तुम जल्दी से स्क्रीम करो, जल्दी से रो ताकि मैं थोड़ा एंटरटेन हूँ। लेकिन रफ्तालिया वहाँ पर भी स्माइल करती रहती है, लेकिन उसको दुख तब होता है जब उसके पास में ही रिफाना को इतना ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से मारता है कि रिफाना एकदम रोते रहती है। और ये सब सुनने के बाद ही जो रफ्तालिया थी वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाती थी। और उसके रात में वो रफ्तालिया रिफाना के वो घर में जाती थी और वो जाने के बाद ही रिफाना को नींद से उठाती थी और कहती है कि वो देखता है कि उस रिफाना का पूरा शरीर एकदम से जल रहा था, एकदम इतना ज़्यादा उसको बुखार आ गया था। लेकिन वो जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि तुम ज़्यादा वरी मत करो रिफाना, शील्ड हीरो हमें ज़रूर से सेव करने वाला है। और ये सुनने के बाद ही जो रिफाना थी वो कहती है कि रफ्तालिया क्या तुम्हें याद है उस फ्लैग के बारे में, वो फ्लैग जो कि हमें ये बताता था कि हमें फिर से एक एक फ्रीडम चाहिए, हमें फिर से आज़ादी चाहिए और हम अपने गांव को फिर से बना लेंगे। और ये सुनने के बाद रफ्तालिया कहते हैं कि हाँ मुझे याद है उस फ्लैग के बारे में। और तभी रिफाना कहती है कि मुझे वो फ्लैग फिर से देखना है। और ये सुनने के बाद ही जो रफ्तालिया थी वो कहता है कि हाँ मैं श्योर हूँ कि तुम देख सकते हो, तुम फिर से देखोगे। और फिर वो दोनों सो जाते हैं। और थोड़ी देर बाद ही जो रिफाना थी वो फिर से रफ्तालिया को जगाती है। और रिफाना का इतना ज़्यादा हालत ख़राब हो चुका था कि वो ढंग से बात भी नहीं कर पा रही थी। लेकिन रिफाना कहती है कि वो एकदम बात नहीं कर पा रही थी और वो फिर भी बहुत मेहनत से कहती है कि मैं अपना विलेज वापस जाना चाहती हूँ। और ये सुनने के बाद जो रफ्तालिया थी वो भी काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है और कहते हैं कि हाँ चलो विलेज चलो, फिर से अपने घर चलो। लेकिन जैसे ही वो लोग बात कर रहे थे तभी वो रफ्तालिया अपने नीचे जो एकदम से जो होता है ना, जो गाय को खाने को देता है, जो चारा टाइप का, वहाँ से एक एक फ्लैग टाइप का दिखने वाला चीज़ निकालता है और वो एकदम से जो रिफाना है उसके हाथ में पकड़ा देता है और कहता है कि अभी के लिए हम इतना ही कर सकते हैं, लेकिन मैं श्योर हूँ कि हम लोग फिर से जाएंगे। और ये देखने के बाद जो रिफाना है वो कहती है कि हाँ मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि जो वहाँ का गार्ड था वो फिर से इस प्रेजेंट के अंदर घुस जाता है, लेकिन जो रफ्तालिया थी वो फिर से रिफाना को जगाने की कोशिश करता है, लेकिन रिफाना बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं करती। लेकिन जैसे ही वो उसको बुलाने जाता है तो भी वो जो गार्ड था वो एकदम आ जाता है और कहता है कि तुम तुम निकलो यहाँ से। और उसके बाद ही एकदम हमें दिखाया जाता है कि रफ्तालिया को एकदम बाहर ले जाता है और एक केज में फिर से डाल देता है और उसे कहता है कि तुम्हें एक स्लेव मर्चेंट के पास हम बेच दे रहे हैं। और ये सुनने के बाद ही जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि लेकिन रिफाना क्या क्या हुआ, और वो गार्ड वो उसे फिर से एकदम ढकेल के अंदर डाल देता है और कहता है कि तुम उसके बारे में भूल जाओ अभी। और उसके बाद वो जो नाइट था वो फिर से उस कार्ड को लेकर एकदम चला जाता है वहाँ पे। और रफ्तालिया मन ही मन सोचता है कि मम्मी पापा ने मुझे कहा था कि किसी भी सिचुएशन में हमेशा हंसना, लेकिन मैं और कैसे हंस सकती हूँ ये सब कुछ होने के बाद। और वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाती है। और फिर हमें दिखाया जाता है कि ये स्लेव मर्चेंट कोई और नहीं बल्कि वही बोना स्लेव मर्चेंट था जिसके पास रफ्तालिया को बेच दिया गया था। और उसके बाद सीन फिर से प्रेजेंट में आता है और वो अपने केज के सामने एकदम से नीचे बैठ जाती है, इतना ज़्यादा दुखी हो जाती है वो। लेकिन तभी वहाँ से वो जो लैंडलॉर्ड था वो चिल्ला के बोलता है कि हे, यहाँ पे एक सर्व, यहाँ पे एक बंदा है जो कि अभी तक बचा हुआ है। और ये सुनने के बाद ही वो दोनों एकदम वहाँ पे दौड़ के चला जाता है और फिर नाफुमी अपने पावर से उस गेट को खोलता है और वहाँ पे देखता है कि हाँ सच्ची में एक डमी ह्यूमन बचा हुआ है। और उसके बाद तभी वहाँ से और एक आवाज़ आता है कि नाफुमी यहाँ पे और एक बंदा बचा हुआ है। और तभी मेल्टी अपना अपना पावर से वो गेट को भी खोलता है और वहाँ पे भी एक बंदा एकदम अच्छी तरीके से था। और फिर वहाँ पे जाके मेल्टी उसको हील भी कर देती है। और तभी जो फीलो था वो फीलो एकदम चिल्लाता है कि यहाँ पे और एक बंदा भी बाकी है। और वहाँ पे जाने के बाद रफ्तालिया देखती है कि एक लड़की ज़िंदा तो थी, लेकिन वो जो लड़की थी वो और कोई नहीं बल्कि रफ्तालिया के ही बचपन की दोस्त थी कील। और ये देखने के बाद ही रफ्तालिया एकदम दौड़ के उस उस प्रिजन के अंदर घुस जाता है और कहता है कि कील कील तुम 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 कैसे हो और तुम यहाँ पे कैसे आ गए। और ये सुनने के बाद जो कील थी वो बहुत ही एकदम डरा हुआ और एकदम कमज़ोर थी और वो कहती है कि तुम कौन हो। और ये सब सुनने के बाद जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि क्या तुमको भी वो लोग यहाँ पे लाए थे, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि तुम अभी तक अलाइव हो। और ये सुनने के बाद जो रफ्तालिया थी वो अपने स्वॉर्ड से उसके दोनों हाथ के जो जो चेन बंधे हुए थे वो निकाल देता है। लेकिन वो जो कील थी वो अभी तक उसको पता नहीं चल रहा था कि ये है कौन। वो पूछते कि तुम है कौन, तुम है कौन लेडी। और ये सुनने के बाद रफ्तालिया कहते हैं कि मैं रफ्तालिया हूँ, क्या तुम मेरे को भूल गए। और उसके बाद क्या वो वो कहती है कि क्या तुम रफ्तालिया हो, ये हो ही नहीं सकता। लेकिन तभी जो रफ्तालिया थी वो सब कुछ सब कुछ एक्सप्लेन करने लगता है। वो कहता है कि क्या तुम्हें याद है कि एक टाइम पे तुम डूब गए थे और तभी तुम्हारा हमारा और एक दोस्त तुम्हें बचाया था। फिर एक टाइम पे तुमने एक बहुत ही गंदा वाला मशरूम खा लिया था जिसकी वजह से कि तुम्हारा पेट खराब हो गया था और तुमने मुझसे कहा था कि किसी को भी ना बोलने। और उसके बाद याद है कि जब मैंने कहा था कि विलेज को हम लोग रीबिल्ड करेंगे तो तुम सबसे पहले बंदे थे जो कि एग्री किया था। और ये सब जैसे ही वो कील सुनती है वो एकदम से इमोशनल हो जाती है और वो रोने लगती है। इवन जो रफ्तालिया थी वो भी रोने लगती है और कील को समझ आ जाता है कि हाँ ये और कोई नहीं बल्कि रफ्तालिया ही है। और इसके बाद दोनों एक दूसरे को एकदम कस के हक कर लेता है और जो रफ्तालिया थी वो एकदम से उसको बोलता है कि मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि तुम अभी तक अलाइव हो। और ये सब देखने के बाद जो फिलो और मेल्टी थी वो भी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। और उसके बाद जो रफ्तालिया उसको बोलता है कि मैं अभी शील्ड हीरो के साथ हूँ। और उसके बाद ये सुनने के बाद वो जो कील थी वो कहती है कि क्या शील्ड हीरो, क्या शील्ड हीरो सच्ची में एग्जिस्ट करता है। और उसके बाद नाफलू में वहाँ पे आता है और कहता है कि रुको मैं तुम्हारा जितना भी घाव है वो सबको हील करता हूँ। और फिर नाफलू में अपना मैजिक से सब घाव को हील करने लगता है। और उसी बीच वो देख के जो कील होता है वो कहता है कि हाँ ये ये सच सच्ची में रियल है और मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ, लेकिन अगर यहाँ पर रिफाना होती तो वो और भी ज़्यादा खुश होती। और ये सुनने के बाद ही जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि कील रिफाना कहाँ पर है। और ये सुनने के बाद ही जो कील थी वो अपना फेस थोड़ा उस तरफ घुमा लेती है। और उसके बाद ही जो रफ्तालिया थी वो एकदम दौड़ने लगती है। वो जैसे ही दौड़ती है रिफाना के प्रिजन के तरफ उसको सब कुछ याद आता है कि कैसे रिफाना उसको कहती है कि क्या शील्ड हीरो आएगा हमें बचाने। और उसके बाद कहता है कि अगर शील्ड हीरो आया तो प्लीज़ मेरे को बताना क्योंकि मैं शील्ड हीरो के साथ शादी करना चाहती हूँ। और ये कहते कहते रफ्तालिया उसके प्रिजन के सामने पहुँच जाता है और फिर से वो एक बार याद करता है रिफाना को। और जैसे ही वो अपने सामने को देखता है रफ्तालिया एकदम एक, एकदम वो वो एकदम टूट पड़ती है क्योंकि वहाँ पे रिफाना चैन का पूरा एकदम कंकाल बिछा हुआ था क्योंकि रिफाना चैन बहुत पहले ही मर चुकी थी। और ये देखने के बाद वो एकदम ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है, उसका जो आवाज़ था रोने का वो पूरे प्रिजन में गूंजती है। और ये सुनने के बाद जो नील कील थी वो भी एकदम से रोने लगती है। और जो सबसे बुरा वाला पार्ट था वो है कि रफ्तालिया देखती कि उसके हाथ में अभी भी वो दिया गया छोटा सा एक फ्लैग था और वो वैसे ही कंकाल जैसे गिरी पड़ी थी। और ये सब देखने के बाद सब कोई एकदम से बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है। और जो मिल्टी है वो कहती है कि मैं बिलीव ही नहीं कर पा रहा कि हमारे कंट्री मेलरिमा के अंदर इतना गंदा गंदा चीज़ हो रहा है। और फिर वो जो लॉर्ड था वो कहता है कि हाँ मुझे ये बोलने में बहुत बुरा लग रहा है लेकिन ऐसा चीज़ पूरे कंट्री के पूरे कंट्री में ही होता है। और ये सुनने के बाद मिल्टी कहती है कि क्या ये ये नहीं हो सकता, हम हम इसे हमें इसे रोकना ही होगा। और फिर हमें दिखाया जाता है कि जो रफ्तालिया थी वो रिफाना के कंकाल के सामने एकदम हाथ जोड़ के बैठी थी और वो कहते हैं कि सॉरी रिफाना, मैं मैं तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं कर पाई। और उसके बाद नाफू पीछे से कहता है कि रफ्तालिया ये कौन है। और उसके बाद रफ्तालिया कहती है कि ये रिफाना चैन है, ये काफ़ी ज़्यादा जेंटल थी और काफ़ी ज़्यादा सुंदर थी, मेरे से भी ज़्यादा। इवन वो हमेशा से शील्ड हीरो के साथ मिलना चाहती थी लेकिन बेचारा कभी भी मिल नहीं पाया। और उसके बाद नाफू उसे करीब आता है और कहता है कि चलो अभी इसको हम एक प्रॉपर फ्यूनरल देते हैं, एक प्रॉपर इसको गुड बाय कहते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये लोग इस ऐसे प्लेस में ढंग का रेस्ट ले पाएंगे। और ये सुनने के बाद ही रफ्तालिया कोई रिस्पॉन्स नहीं देती और रफ्तालिया कहती है कि नहीं, मैं अपने आप से हेट करती हूँ, मैं किसी को भी प्रोटेक्ट नहीं कर पाई, मैं मैं इतना ज़्यादा पावरलेस थी पहले कि मैं किसी को भी प्रोटेक्ट नहीं कर पाई। और ये सब जैसे ही वो कह रहा था कि तभी पीछे से कील कहता है कि नहीं रफ्तालिया, तुम्हें पता भी नहीं होगा कि तुमने हमारे लिए क्या कुछ किया है, तुमने हमारे लिए प्रोटेक्ट किया है, वो जो तुम्हारा स्माइल था वही हमारा रीज़न था कि हम लोग इतना देर उस हैंड कफ से लटकने के बाद भी हम लोग स्माइल करते थे। तुम्हारा वो जो स्माइल था वो हमें इतना ज़्यादा इंस्पायर करता था कि इसकी वजह से कि हम हमारा साथ कुछ भी गंदा चीज़ हो जाता हम फिर भी स्माइल करते रहते थे और हम एक होप लेके बैठे थे। लेकिन तभी रफ्तालिया कहती है कि सॉरी सॉरी नील, लेकिन मैं और, और स्माइल नहीं कर सकता, मैं और सेम रफ्तालिया नहीं रही, क्योंकि अभी मैंने मेरे वजह से एक एक बंदा मर चुकी है और इसी वजह से मैं, मैं और स्माइल नहीं कर सकता। और ये कहते ही रफ्तालिया का आंखों से एकदम आंसू गिरने लगता है। लेकिन तभी नाफिल कहता है कि रफ्तालिया तुम गलत नहीं हो, और लेकिन रफ्तालिया कहता है कि नहीं, मैं मैं पूरी तरीके से गलत हूँ, ये जितना सब कुछ हो रहा है ये सिर्फ मेरे वजह से ही हो रहा है। और वो फिर एकदम चिल्ला के कहते हैं कि मैं आपके साथ चलने के लिए भी लायक नहीं हूँ। लेकिन तभी नाफुम एकदम उसको खींच के सामने लाता है और कहता है कि रफ्तालिया तुमने कुछ गलत नहीं किया, तुम खुद सोचो अगर मैं तुमसे नहीं मिला होता तो मैं इस वर्ल्ड से कब का यहाँ से निकल जाता, मैं किसी को भी यहाँ पे ट्रस्ट नहीं कर सकता था। तुम यहाँ पे आए और तुमने मुझे सिखाया कि हाँ मैं किसी को ट्रस्ट कर सकता हूँ और मैंने तुम्हें बिलीव किया और हम दोनों अभी यहाँ पर है। अगर तुम मेरे साथ नहीं होते तो ना ही मैं कभी फीलो से मिलता और ना ही मैं कभी मल्टी से मिलता। और ये सब वो कह ही रहा था कि तभी पीछे से कील कहता है कि हाँ तुम तुम खुद सोचो कि ये तुम्हारा गलती बिल्कुल भी नहीं है, तुम कितना ज़्यादा छोटे थे जब तुम यहाँ से गए थे, लेकिन अभी तुम शील्ड हीरो के साथ हो और तुम कितना ज़्यादा कूल बन चुके हो, तुम यहाँ पे आए और हम सबको सेव किया है। और उसके बाद नाफिल कहता है कि उधर बाहर देखो, और उसके बाद वो बाहर देखते हैं और देखता है कि दो डमी ह्यूमन है और क्या और नाफिल कहता है कि देखो तुमने उनको बचाया है। और ये सब सुनने के बाद रफ्तालिया कहता है कि नाफलूमी, और फिर रफ्ता नाफलूमी उसके सर पर हाथ रखता है और कहता है कि रफ्तालिया तुम रो मत। और फिर कील कहता है कि हाँ रफ्तालिया मैं एकदम एकदम से श्योर हूँ कि रिफाना ये सब देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा खुश होगी। और फिर नाफलूमी कहता है कि रफ्तालिया हमें अभी से इन सबको प्रोटेक्ट करना है, हमें सबको ये श्योर करना है कि और ऐसा गंदी चीज़ों से कोई भी ना गुजरे, क्योंकि हम तो इसी चीज़ के लिए फाइट करना है कर रहे हैं, है ना, इसी चीज़ के लिए तुम शील्ड हीरो के साथ हो, है ना। और ये सब सुन के ही जो रफ्तालिया थी वो एकदम से खुश होकर कहती कि यस। और फिर थोड़ा सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखा जाता है कि रफ्तालिया अपने मन ही मन एक सपने के तरह जी रहा था और तभी उसके पास रिफाना आती है और कहती है कि तुम तभी शील्ड हीरो के साथ हो। और इसके बाद रफ्तालिया कहती है कि इसका मतलब तुम तो काफ़ी ज़्यादा जेलस हो गए ना रिफाना। लेकिन रिफाना चिल्ला कर कहता है कि नहीं। और उसके बाद दोनों काफ़ी ज़्यादा हंसने लगते हैं और कहते हैं कि मैं तुम्हें हमेशा से ऊपर से देखते रहूँगी और एक दिन हम सब फिर से उसी गांव में जाएंगे और अपना फ्लैग के साथ ही जाएंगे और अपना फ्लैग वहाँ पे लहराएंगे। और ये सब बोल ही जाता है और फिर दोनों यहाँ पे थे और तभी वो सीन फिर से चेंज होता आता है और हमें दिखाया जाता है कि रफ्तालिया रिफाना के एकदम एकदम जहाँ पे उसका बेड था उसका जगह पे जाके उसका जो बॉडी था वो उसको निकालता है और वो कहता है कि मैं प्रॉमिस करता हूँ कि एक दिन मैं फिर से वही फ्लैग को अपने गाँव में ले जाऊँगा शील्ड हीरो के साथ। और फिर वो उसका बैग को अपने साथ ले लेता है और <clears throat> ये उसके बाद हमें वो लोग वहाँ से निकल जाते हैं और जैसे ही वो लोग वहाँ से निकलते हैं वो लोग देखते हैं कि जो डमी ह्यूमंस होते हैं वो अभी भी गेट के बाहर बहुत ज़्यादा दंगा मचा रहे थे।